जम्बू कश्मीर के पुल्वाम जिले में आतंकवादी हमला होने के बाद वरिष्ट गीतकार जावेद अक्तर और उनकी पत्नी अभिनेतरी शवाना आजमी ने पाकिस्तान में एक कारिकरम में शामिल नहीं होने का फैसला लिया है अक्तर ने शुक्रुवार को ट्वीटर पर जानकारी दी कि वे कराची आर्ट काउंसलिंग द्वारा आयोजित कारिकरम में शामिल नहीं होंगे उन्होंने ट्वीट किया एक आत्मगाती हमलावर ने गुरुवार को विस्पोर्टर को से भरी उसकी SUV को श्रीनगर जम्बू राजमार्ग पर CRPF की एक बस से भिरा दी थी इस आत्मगाती हमले में 49 लोगों की मौत हो चुकी है जम्बू कश्मीर में 1989 में आतंगवात के सेर उठाने के बाद से यह सबसे भयानक आतंगवादी हमला है हमले की निंदा करते हुए शबाना ने कहा कि वे दुख और दड़ से भरी हुई है आईनेस रुपोर्ट